तो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे और आपके अपने YouTube channel Riya study point में। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम पुरस्कार और सम्मान से रिलेटेड कुछ most important क्वेश्चनों को सॉल्व करने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये जो क्वेश्चन है सारे ही वन लाइनर क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन पिछले पंद्रह वर्षों से एसएससी के प्रश्न पत्रों में पूछे जा रहे हैं फ्रेंड्स, और आपके आने वाले एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से important रहेंगे फ्रेंड्स। तो वीडियो में आप लास्ट तक जरूर बने रहें और वीडियो के लास्ट में आपके लिए एक चैलेंजिंग क्वेश्चन भी रखा गया है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना होगा। तो बिना स्किप किए हुए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक बार लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं आज का हम। आज के वीडियो को फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं फ्रेंड्स। और फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसने विज्ञान की दो भिन्न शाखाओं में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया? देखिए फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चन मैंने लिए हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी important है, क्योंकि पुरस्कार और सम्मान से रिलेटेड दो चार क्वेश्चन बनते ही हैं आपके एग्जाम में। आप कोई भी एग्जाम देख लीजिए, पुरस्कार और सम्मान से रिलेटेड एक क्वेश्चन बनता ही है। तो फ्रेंड्स, वीडियो most important है, तो आप वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहें। तो विज्ञान की दो भिन्न शाखाओं में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली मैडम क्यूरी थी, यानी इसका आंसर हो जाएगा मैडम क्यूरी, तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता थे। तो प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता रविंद्रनाथ टैगोर थे फ्रेंड्स, तो आप इन्हें याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस भारतीय वैज्ञानिक को न केवल नोबेल पुरस्कार बल्कि भारत रत्न प्राप्त करने का भी गौरव मिला है? तो वैज्ञानिक डॉक्टर सी वी रमन। कौन? वैज्ञानिक डॉक्टर सी वी रमन जी को नोबेल पुरस्कार और भारत रत्न दोनों से ही सम्मानित किया गया है फ्रेंड्स, तो आप इन्हें याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पूर्व थल सेना अध्यक्ष में से दो बार महावीर चक्र किसे मिला है? तो जन, तो जनरल ए एस वैद्य को महावीर चक्र से दो बार सम्मानित किया गया है फ्रेंड्स, तो आप इन्हें भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली पहली महिला कौन थी? तो भारत में ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाली प्रथम महिला थी आशा पूर्णा देवी, तो आप इन्हें याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दादा साहब फाल्के पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन थी? देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पहली पहली महिला की बात हो रही है, तो आप ध्यान से देखें क्वेश्चन को। दादा साहब फाल्के पुरस्कार पाने वाली पहली महिला देविका रानी थी, तो आप इन्हें भी याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पद्मश्री का सम्मान पाने वाली पहली अभिनेत्री कौन थी? वह अभिनेत्री कौन थी जिन्हें पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया था? तो नरगिस दत्त वो पहली अभिनेत्री थी जिन्हें पद्मश्री से सम्मानित किया गया था फ्रेंड्स, तो आप इन्हें याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ग्रेमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ग्रेमी पुरस्कार जो है यह संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है।
क्वेश्चन सेकंड देखते हैं, नोबेल पुरस्कार की स्थापना किस देश ने की थी? देखिए फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है यदि आपसे पूछ लिया जाए कि नोबेल पुरस्कार की स्थापना किस देश ने की थी, तो स्वीडन देश ने नोबेल पुरस्कार की स्थापना की थी और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार किसने स्थापित किया था? तो जो अर्थशास्त्र है इसमें नोबेल पुरस्कार स्वीडन का सेंट्रल बैंक है, इसने स्थापित किया था फ्रेंड्स, आप इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ज्ञानपीठ पुरस्कार के प्रथम विजेता कौन थे? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार के प्रथम विजेता जी शंकर कुरूप थे, तो आप इन्हें याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व सुंदरी यानी मिस वर्ल्ड पुरस्कार की प्रथम भारतीय महिला विजेता कौन थी? तो जो रीता फारिया है यह मिस वर्ल्ड की प्रथम भारतीय महिला विजेता थी फ्रेंड्स, तो आप इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रधानमंत्रियों में से किसे पाकिस्तान का सर्वोच्च सिविल पुरस्कार निशान पाकिस्तान मिला था? तो जो मोरारजी देसाई हैं यह भारत के प्रधानमंत्री रहे हैं, तो मोरारजी देसाई को पाकिस्तान का सर्वोच्च सिविल पुरस्कार निशान पाकिस्तान मिला था फ्रेंड्स, तो आप इसे याद रखेंगे। और देखिए यहाँ से जितने भी क्वेश्चन हैं किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, तो सारे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेंगे फ्रेंड्स, तो आप लास्ट तक वीडियो में बने रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मूर्ति देवी पुरस्कार किसने शुरू किया? तो मूर्ति देवी पुरस्कार जो है यह भारतीय ज्ञानपीठ ट्रस्ट ने शुरू किया था, तो आप इसे याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वह कौन है जिसे भारतीय ना होने पर भी भारत रत्न से सम्मानित किया गया? तो जो भारतीय ना होने पर भी भारत रत्न से सम्मानित किया गया व्यक्ति वो है नेल्सन मंडेला, तो आप इन्हें याद रखेंगे। क्वेश्चन है, केंद्रीय गृह मंत्री के पद पर रहते हुए भारत रत्न सम्मान पाने वाले एकमात्र नेता हैं। तो गोविंद वल्लभ पंत हैं जो कि केंद्रीय गृह मंत्री के पद पर रहते हुए भी भारत रत्न से सम्मानित किए गए फ्रेंड्स, तो आप इन्हें याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव सेवा पुरस्कार किसकी यादगार में शुरू किया गया था? तो मानव पुरस्कार जो है यह राजीव गांधी की यादगार में शुरू किया गया था फ्रेंड्स, तो आप इसे भी याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तानसेन सम्मान किस राज्य सरकार ने शुरू किया? तो जो तानसेन सम्मान है यह मध्य प्रदेश की राज्य सरकार ने शुरू किया था फ्रेंड्स, तो आप इसे याद रखें। क्वेश्चन है हमारा, अमर्त्य सेन को किस वर्ष अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार मिला? तो उन्नीस में अमर्त्य सेन को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था फ्रेंड्स, तो आप इसे याद रखेंगे, ये सन भी याद रखें। किस क्षेत्र में असाधारण योगदान के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है? तो विज्ञान के क्षेत्र में। किस क्षेत्र में? विज्ञान के क्षेत्र में असाधारण योगदान के लिए शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है फ्रेंड्स, यहाँ से आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, खिलाड़ियों हेतु भारत में सर्वोच्च खेल पुरस्कार है? खिलाड़ियों हेतु भारत में सर्वोच्च खेल पुरस्कार है राजीव गांधी खेल रत्न। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो है यह भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार है फ्रेंड्स। तो आप इसे याद, मैंने एक वीडियो और बनाया है भारत के राष्ट्रीय खेल 2020, ये करंट का ही वीडियो है फ्रेंड्स, तो आप इसे भी वॉच कर लें। इसमें मैंने जितने भी क्वेश्चन लिए हैं सारे ही विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ, विथ डिटेल के साथ सॉल्व किए हैं फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चन हैं। तो important है ये वाला वीडियो, आप वॉच कर सकते हैं। वीडियो के लास्ट में मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, तो आप देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मरणोपरांत भारत रत्न की उपाधि पाने वाला पहला व्यक्ति कौन था? तो मरणोपरांत भारत रत्न की उपाधि पाने वाले पहले व्यक्ति लाल बहादुर शास्त्री जी थे फ्रेंड्स, तो आप इन्हें याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2011 का ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे मिला? क्वेश्चन बहुत ही ओल्ड है फ्रेंड्स, फिर भी पूछ लिया जाता है तो याद रखना जरूरी है। तो वर्ष 2011 का ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है यह प्रतिभा राय को मिला था फ्रेंड्स, तो आप इन्हें भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने सबसे पहले नोबेल पुरस्कार जीता? तो सबसे पहले नोबेल पुरस्कार जीतने वाले रविंद्रनाथ टैगोर जी थे, तो आप इन्हें याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतवर्ष में प्रथम रेमन मैग्सेसे पुरस्कार विजेता कौन थे? तो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्रथम विजेता थे आचार्य विनोबा भावे, तो आप इनका नाम याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस क्षेत्र में उत्कृष्ट उपलब्धियों के लिए भूमंडलीय 500 पुरस्कार दिए जाते हैं? तो पर्यावरण प्रतिरक्षण, कौन सा? पर्यावरण प्रतिरक्षण के लिए भूमंडलीय 500 पुरस्कार दिए जाते हैं फ्रेंड्स, तो आप ये सारे क्वेश्चनों को याद रखेंगे। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन आपका चैलेंजिंग क्वेश्चन है। तो आपका आज का चैलेंजिंग क्वेश्चन है, सबसे पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया था? आपके सामने चार ऑप्शन है फ्रेंड्स, जो भी इसका राइट आंसर है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लगाएं। वीडियो देखने के लिए थैंक यू फ्रेंड्स। आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर दिया करें, अपने स्टडी ग्रुप और फ्रेंड्स के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर लें ताकि आपको हमारे न्यू वीडियो की अपडेट तुरंत मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स जल्दी मिलते हैं न्यू टॉपिक के साथ न्यू वीडियो में। जय हिंद।